तो चलिए बच्चों, स्वागत है आपका इजी लर्निंग की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम Geography का सैंपल पेपर नंबर टू शुरू करने वाले हैं। बच्चों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिसने भी अभी तक नहीं किया है, और अगर आपको सैंपल पेपर नंबर वन देखना है आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिए। हिस्ट्री के भी चार सैंपल पेपर मैं अपलोड कर चुका हूँ और इकोनॉमिक्स के भी तीन सैंपल पेपर हो चुके हैं, तीन से चार सैंपल पेपर हो चुके हैं इकोनॉमिक्स के। बिना किसी देरी के बच्चों शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि टर्शरी एक्टिविटीज़ और क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ में क्या डिफरेंस है। तो टर्शरी एक्टिविटीज़ में बच्चों यहाँ पे प्रोडक्शन और एक्सचेंज दोनों चीज़ें आती हैं। टर्शरी एक्टिविटी में हम प्रोडक्शन किसका करते हैं? सर्विसेज का, जिन्हें कंज्यूम किया जाएगा। जबकि क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ में उस तरीके की सर्विसेज आती हैं जो कि नॉलेज ओरिएंटेड होती हैं, जिसमें नॉलेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, जैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया है ना, ये इसका मेन सेंटर होता है। ठीक है, यहाँ पे हाई टेक्निकल स्किल्स और हाई एजुकेशन स्किल्स की ज़रूरत पड़ती है। आगे कह रहा है ट्रेड और ट्रेडिंग सेंटर्स में क्या डिफरेंशिएशन है। दो मार्क का क्वेश्चन है बच्चों, तो दो नंबर के हिसाब से ही लिखिएगा। ट्रेड किसे बोलते हैं? किसी भी सामान को खरीदने और बेचने की प्रोसेस को या एक्टिविटी को हम ट्रेड कहते हैं। ये क्यों किया जाता है? प्रॉफिट अर्न करने के बेसिस से। जबकि ट्रेडिंग सेंटर क्या होता है? ऐसी जगह गांव या शहर कहीं पर भी हो जहां पर ये ट्रेड एक्टिविटी परफॉर्म की जाती है, उन्हें हम ट्रेडिंग सेंटर्स कहते हैं। अगला आ रहा है कि नॉन मेटलिक मिनरल्स जो कि इंडिया में प्रोड्यूस होते हैं, इसमें मीका एक इंपॉर्टेंट है। हमें ऐसे स्टेट्स बताने हैं जहाँ पे मीका का प्रोडक्शन होता हो। ठीक है, तो सिर्फ स्टेट्स बताने हैं दो नंबर में। तो हम सबसे पहला स्टेटमेंट तो ये लिखेंगे कि दुनिया में मीका प्रोडक्शन के मामले में इंडिया नंबर वन पर है, जिसमें झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और राजस्थान मेजर स्टेट्स हैं मीका को प्रोड्यूस करने के। जबकि इसके अलावा मध्य प्रदेश, तमिलनाडु वगैरह में होता है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं। फिर हमसे कह रहा है कि हमें बताना है कि जो मैग्नीज़ है इसके दो मेजर स्टेट्स कौन-कौन से हैं, मैग्नीज़ कहाँ कहाँ प्रोड्यूस होता है। तो अगर मैग्नीज़ की बात करेंगे तो मैग्नीज़ हमें दो तरीके के मेजर स्टेट्स में मिलेंगे, पहला उड़ीसा और दूसरा कर्नाटका। ठीक है, आप उड़ीसा और कर्नाटक याद रखिएगा। उड़ीसा में भी मैग्नीज़ की कुछ माइंस के नाम याद रखिएगा, जैसे केंदुझाड़ और सुंदरगढ़। ठीक है, केंदुझाड़ और सुंदरगढ़। अब वैसे तो कोरापुट तो सबसे इंपॉर्टेंट है ही है, तो कोरापुट तो आप वैसे भी करोगे मैप के हिसाब से। केंदुझाड़, सुंदरगढ़, सुंदरगढ़ और कोरापुट। कर्नाटका में भी इस तरीके से, कर्नाटक में तो आपको ये बिल्कुल तरीके से याद हो जाएगा, जैसे बेल्लारी तो है, बेल्लारी सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा चिकमंगलुरु, शिवमोगा है ना, और तुमकुरु, चित्रदुर्ग, ठीक है, ये ऐसी माइंस है जो कर्नाटका में है। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो सेक्शन बी का सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है। आप Geography में मेरी बात मानिएगा, आप सोर्स को बिल्कुल रीड मत करके देखिएगा, आप ज़्यादातर आंसर को आसानी से दे लोगे। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि लेबर सप्लाई और ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन और कम्युनिकेशन फैसिलिटी इंडस्ट्रियल लोकेशन पे किस तरीके से असर डालती है।
अरे सेक्शन सी पे चले गए, सॉरी बच्चों, यहाँ पर इस क्वेश्चन पर आते हैं। पहले पहले ये था कि earliest mode of land transportation क्या है। तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन का अर्लीस्ट मोड है ह्यूमन बींग्स। सबसे पहले ह्यूमन के द्वारा सामान को एक जगह से दूसरी जगह भिजवाते थे। फिर कह रहा है कि ट्रांसपोर्टेशन में किसको रेवोल्यूशन माना गया, तो स्टीम इंजन को रेवोल्यूशन माना गया, या जो इंजन डेवलप हुए हमारे देश में, है ना, आ, उन्हें हमने क्या माना, स्टीम इंजन को ट्रांसपोर्टेशन के लिए रेवोल्यूशन माना, हमारे देश में नहीं वर्ल्ड में। यूरोप की बात करते हैं, यूरोप में सबसे पहली पब्लिक रेलवे लाइन कहाँ चली है, तो इंग्लैंड में चली थी, स्टॉकटन से डार्लिंगटन के बीच में। बहुत आसान था, आप बिना पढ़े भी दे सकते थे आंसर। नेक्स्ट सेक्शन सी, देखिए सेक्शन सी में आएंगे। सेक्शन सी में हमसे पूछ रहा है लेबर सप्लाई, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन किस तरीके से इंडस्ट्रियल लोकेशन पर इन्फ्लुएंस करते हैं। पहला पॉइंट लेबर सप्लाई, ऐसी जगह जहाँ पर लेबर सप्लाई ईजिली अवेलेबल होगी और कम रेट में होगी, वहाँ पर इंडस्ट्रीज ज़्यादा लग पाएंगी, ठीक है, क्योंकि इससे क्या होगा, जो प्रोडक्शन कॉस्ट होगी वो कम आएगी। सेकंड पॉइंट ट्रांसपोर्टेशन, ऐसी जगह जहाँ पर एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन ईजिली अवेलेबल होता है चीप कॉस्ट पर, वहाँ पर भी इंडस्ट्रीज ज़्यादा लगती है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन की मदद से रॉ मटेरियल को इंडस्ट्रीज़ तक और फिनिश गुड को इंडस्ट्रीज से मार्केट तक आसानी से भेजा जा सकता है। कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़ जिस जगह पर बहुत एफिशिएंटली अवेलेबल होंगी, वहाँ पर मार्केट, प्रोड्यूसर, डिस्ट्रीब्यूटर्स के बीच में नेटवर्क बहुत आसानी से डेवलप किया जा सकता है और flow of goods and services and money easily वहाँ पर बढ़ सकता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज़ और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में क्या डिफरेंस है। हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज़ घरों में खोली जाती हैं, फैमिली मेम्बर्स काम करते हैं, बहुत बेसिक तरीके के इक्विपमेंट्स का यूज़ किया जाता है। जो प्रोडक्शन होता है वो या तो घर में कंज्यूम करने के लिए या थोड़ा सा सामान मार्केट में बेचने के लिए होता है। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो ये आ, ये भी स्मॉल स्केल है, लेकिन ये घर में नहीं खोली जाती, इनमें लेबर की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पर आ, या तो पावर से चलने वाली बेसिक मशीन्स की ज़रूरत पड़ती है या हाथों से चलाने वाली मशीनरी के इस्तेमाल की ज़रूरत पड़ती है। दोनों ही दोनों ही इंडस्ट्रीज़ में रॉ मटेरियल लोकल सोर्स से ख़रीद लिया जाता है, लेकिन स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में जो प्रोडक्शन होता है वो थोड़ा कंपेरेटिवली ज़्यादा बल्क में होता है और सेल्फ कंजप्शन के लिए नहीं होता, सिर्फ मार्केट में बेचने के लिए होता है। आगे कह रहा है कि National Highway Authority of India का रोल बताना है और मेजर प्रोजेक्ट बताने हैं जो कि इन्होंने चलाए हैं, ठीक है, National Highway Authority of India के बारे में। तो हम क्या लिखेंगे इसके बारे में, जो एन एच ए आई है ये हमारे देश के हाईवेज़ को ऑपरेशन करने वाली, मतलब इन, इन पर काम करने वाली सबसे एपेक्स बॉडी है। इसको 1995 में खोला गया था और मिनिस्ट्री ऑफ सरफेस ट्रांसपोर्ट के अंडर में ये काम करती है, ठीक है। एन एच I के बारे में हो गया है ना, एपेक्स बॉडी बता दिया। इसके अलावा इसके जो मेजर प्रोजेक्ट्स हैं उनमें हम सबसे पहले गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में बताएंगे और दूसरा हो जाएगा नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के बारे में हो जाएगा। आप इनके बारे में दो दो लाइन का एक्सप्लेनेशन दीजिएगा और आपके तीन मार्क का आंसर तैयार हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आप एल ए क्यूज़ पर आते हैं, पाँच नंबर क्वेश्चन पर। पहला कह रहा है कि जो सेकेंडरी एक्टिविटीज़ हैं या role of manufacturing in secondary activity है, इन दोनों के बारे में बताना है कि सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कौन सी होती हैं और मैन्युफैक्चरिंग जो उसका रोल क्या होता है सेकेंडरी एक्टिविटी में। सेकेंडरी एक्टिविटी के बारे में जानिए बच्चों, सेकेंडरी एक्टिविटी में हम क्या करते हैं, रॉ मटेरियल को फिनिश गुड में बदलते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो कम यूटिलिटी या कम वैल्यू की चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू की चीज़ों में बदलने की प्रोसेस को ही मैन्युफैक्चरिंग कहा जाता है या सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में इन्हें इंक्लूड किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए बात करते हैं तो एग्जाम्पल के लिए अगर आप ले सकते हो जो दूध होते हैं उस दूध का अगर हम देखें तो दूध की जो वैल्यू होती है कंपेरेटिवली कम होती है, यूटिलिटी कम होती है, लेकिन अगर हम उससे कोई चीज़ पनीर बना दें, दही बना दें या उससे हम आइसक्रीम बना दें तो उसकी वैल्यू कंपेरेटिवली ज़्यादा होती है। ठीक है, तो ये सेकेंडरी एक्टिविटी का ही पार्ट होता है। इसी तरीके से हम देखें ज़्यादातर जो सामान हमें फार्म से, फॉरेस्ट से, माइन से, सीज से मिलता है उसकी वैल्यू को भी सेकेंडरी एक्टिविटी में बढ़ाया जा सकता है। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये बताइए कि इसमें मैन्युफैक्चरिंग का रोल क्या है। तो मैन्युफैक्चरिंग एक सबसे इंपॉर्टेंट फर्स्ट स्टेप होती है सेकेंडरी एक्टिविटी की, जिसमें पूरा का पूरा प्रोडक्शन आता है, है ना। यानी यहाँ पर हम किसी भी चीज़ को मोल्ड कर रहे हैं, किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ में कन्वर्ट कर रहे हैं, सब कुछ मैन्युफैक्चरिंग में ही कंसीडर किया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट इसके कैरेक्टरिस्टिक्स या इसका रोल क्या है, यहाँ पे पावर का यूज़ किया जाएगा, आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए जाएंगे और स्पेशलाइज्ड लेबर की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। आगे देखते हैं लोकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज़ होती है वो कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, जैसे रॉ मटेरियल, ट्रांसपोर्ट, एनर्जी, हमें बताना है किस तरीके से डिपेंडेंट है। तो एसेस टू मार्केट बता सकते हो आप, पॉइंट्स देखो, पॉइंट्स मान से सुनते हैं, एसेस टू मार्केट हो सकता है, access to raw material, access to labour supply, access to transportation and communication, access to energy source, है ना। इसके अलावा हो सकता है एग्लोमरेशन इकोनॉमीज। एग्लोमरेशन इकोनॉमीज होता है जहाँ पर कई इंडस्ट्रीज आपस में एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, है ना। इसके अलावा नियरनेस टू मार्केट, जो मैंने सबसे पहले बताया था एसेस टू मार्केट, ये ऐसे <clears throat> फैक्टर्स हैं। एसेस टू वाटर सप्लाई, है ना, ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि प्रोडक्शन को, इंडस्ट्रीज़ की लोकेशन को अफेक्ट करती हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मिनरल क्या होता है और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स और टाइप के बारे में बताना है। तो मिनरल नेचुरली पाई जाने वाली ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक चीज़ें होती हैं जिनका अपना खुद का केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, जैसे गोल्ड है, सिल्वर, आयरन, बॉक्साइट, कैल्शियम, कोई भी चीज़, जितनी भी चीज़ें हमें जो नेचुरली मिल रही हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक हो इनऑर्गेनिक हो, सब मिनरल्स हैं। अब मिनरल्स के कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो बच्चों पॉइंट में समझिएगा। पहला पॉइंट अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, यानी किसी जगह पे ज़्यादा किसी जगह पर कम। दूसरा inverse relationship in quality and quantity, जो मिनरल जितना ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का होगा उतनी कम क्वांटिटी में मिलेगा, जितनी कम क्वालिटी का होगा उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में मिलेगा। तीसरा पॉइंट एग्जॉस्टेबल इन नेचर, यानी वक्त के साथ में एक समय आएगा जब ये ख़त्म हो जाएंगे।
ठीक है, अब इसके रेलिवेंट टाइप्स पूछ रहा है कि इसके टाइप्स बताइए। ठीक है, कि इसके टाइप्स क्या हैं, मिनरल के टाइप्स के बारे में पूछ रहा है। तो मिनरल्स को अगर हम क्लासीफाई करेंगे तो आप मेटलिक और नॉन मेटलिक मिनरल्स के रूप में इन्हें बता सकते हो कि कौन से मेटलिक होते हैं। मेटलिक जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकती है, गुड कंडक्टर होते हैं हीट के, सोनरा साउंड होते हैं, हार्ड होते हैं, है ना, और मेलेबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, इन सबको आप मेटलिक में रखोगे, जबकि नॉन मेटलिक में ऐसा नहीं होगा, जिसमें आप फॉसिल फ्यूल्स वगैरह भी रख सकते हो। फिर आता है नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्स है, वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, सस्टेनेबल अल्टरनेटिव है। हमें नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज जो कि इंडिया में अवेलेबल है उनके करंट स्टेटस के बारे में बताना है। तो अगर हम इंडिया की बात करें तो non conventional energy resource India के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा बढ़ती हुई पॉपुलेशन में एनर्जी सोर्सेज की जो डिमांड बढ़ रही है उसको नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज से आसानी से पूरा किया जा सकता है। इंडिया में अगर हम स्टेटस की बात करेंगे तो इंडिया में हम solar energy, wind energy, tidal and wave energy और जियोथर्मल एनर्जी के बारे में डिस्कस करेंगे। सोलर एनर्जी की बात करेंगे तो ऐसी एनर्जी सोलर सन से हमें मिलती है जहाँ पर हम सनलाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं। इसके लिए सबसे ज़्यादा देखें तो गुजरात और राजस्थान रीजन में इसे डेवलप किया गया। विंड एनर्जी में विंड की काइनेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाता है, इसको राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका में डेवलप किया गया। टाइडल एंड वेव एनर्जी में वाटर की, ओशन की काइनेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाता है, जिसको बेसिकली अगर हम देखें तो इंडिया के वेस्ट कोस्ट पर डेवलप किया गया। और जियोथर्मल एनर्जी में अर्थ के अंदर की हीट की मदद से उसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाता है, हीट एनर्जी को। इसको अगर हम बात करें जियोथर्मल एनर्जी की तो मणिकरण जो हिमाचल प्रदेश में प्लांट है वो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। ठीक है बच्चों, तो ये हो गए हमारे क्वेश्चन आंसर्स। इसके बाद सेक्शन ही क्वेश्चन नंबर टेन जिसमें मैप है हमारा, बहुत ईजी। खेतरी, आप देखोगे खेतरी कहाँ मिलेगा, राजस्थान में। रत्नागिरी महाराष्ट्र में, मथुरा ऑयल रिफाइनरी यूपी में। Important node of north corridor, अगर आप नॉर्थ कॉरिडोर का इंपॉर्टेंट नोड देखोगे, यानी नॉर्थ कॉरिडोर का सबसे इंपॉर्टेंट वो कौन सा है नोड, तो वो श्रीनगर है। काटनी, कटनी अगर आप देखोगे मध्य से काटा, यानी बॉक्साइट की सबसे इंपॉर्टेंट मध्य प्रदेश में, और झरिया झारखंड में, नाम में ही लिखा है। तो इस तरीके से मैप के पॉइंट भी बहुत ईजी हो जाएंगे आपको करना, और आप आसानी से पूरे सैंपल पेपर को सॉल्व कर पाओगे बहुत ही कम टाइम में। बच्चों मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा, मिला हुआ होगा इस सैंपल पेपर से। तो मिलते हैं बच्चों आपसे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अपना प्लीज़ ख्याल रखिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए।